Good evening, good evening to all of you. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। मैं रूपेश वर्मा HIGH IMPACT ACADEMY से आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज हम लोग Counting of figure पढ़ेंगे और ये Reasoning का हमारा पहला क्लास होगा। Counting of figure, इसके बारे में देखेंगे कि क्या-क्या इसमें काउंट करने रहते हैं, क्या-क्या काउंट करने रहते हैं, मतलब कितने, कैसे कैसे फिगर काउंट करने रहते हैं। तो चलते हैं, इसका देख लेते हैं कि कैसा कैसा फिगर आता है इसमें। चलिए देखिए, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा Counting of figure. इसमें हम लोगों को पहला क्या पढ़ना है, स्क्वायर, यानी कि वर्ग। पहले क्या पढ़ना है, स्क्वायर। स्क्वायर वाला फिगर देखेंगे, उसके बाद में रेक्टेंगल वाला फिगर देखेंगे, उसके बाद में ट्रायंगल का आता है, त्रिभुज का आता है, उसके बाद में सर्कल वाला देखेंगे, उसके बाद में स्ट्रेट लाइन, कितने स्ट्रेट लाइन है इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे विस्तार से। और घन और एवं घनाभ, क्यूब एंड क्यूबॉइड, ये हम लोगों का जितने भी फिगर हैं इसको हम लोग देखेंगे। और एक बात आपको बता दें कि जो भी एग्ज़ाम है, जितने भी एग्ज़ाम है, कॉम्पिटेटिव का एग्ज़ाम में जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं Counting of figure से, आपको इसी में करवा दिया जाएगा। जितना भी पूछा जाएगा इससे बाहर नहीं आएगा, इतना याद रखिएगा। जो जो पूछे जाते हैं सब इसमें फिगर करवाएंगे हम, और इससे ज़्यादा आने वाला नहीं है आपके एग्जाम में। ठीक है, तो चलते हैं अपने क्वेश्चन की ओर। चलिए, पहला क्वेश्चन यहाँ दिखाई दे रहा होगा, फिगर वन। पहले हम लोग स्क्वायर देखेंगे, पहले हम लोग सॉरी पहले हम लोग स्क्वायर देखेंगे, स्क्वायर के बारे में। अच्छा, ये फिगर आपको दिखाई दे रहा होगा, इस फिगर में कितने स्क्वायर हैं आप लोग ऐसे ही बता देंगे, इसमें ज़्यादा ट्रिक नहीं लगाना है, ऐसे ही दिखाई दे रहा है कि कितना स्क्वायर है आपको। तो यहाँ देखिए कि पहला यहाँ दिखाई दे रहा है, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया, चौथा ये हो गया, और पूरा फुल एक पांचवा हो गया। तो इसमें पांच स्क्वायर है। कितने स्क्वायर है? तो पांच स्क्वायर इसमें है। अच्छा, ये छोटा सा था तो हम लोग देख लिए कि फाइव स्क्वायर इसमें हो रहा है, फाइव स्क्वायर हो रहा है। लेकिन अगर बड़ा बड़ा आ जाए उसको गिनना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो विद इन फाइव सेकेंड या विद इन टू सेकेंड में हम लोग इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे। ठीक है, तो देखिए इसका हम लोग क्या ट्रिक लगाएंगे। फाइव कैसे आया, अगर शॉर्टकट ट्रिक से जाए तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर लिखेंगे वन टू और यहाँ नीचे टू। तो हम एक चीज़ इसमें क्या देखते हैं कि कितने रो हैं, कितने रो हैं, कितने रो हैं, सॉरी, और कितने कॉलम हैं। तो रो ये इसको बोलते हैं, लेटे हुए लाइन को क्या बोलते हैं, रो बोलते हैं। और ये स्टेट जो खड़ा है इसको हम क्या बोलते हैं, कॉलम बोलते हैं। तो इसमें कितने कॉलम और कितने रो है उसको हम लोग देखेंगे। तो एक दो रो है और एक दो दो क्या है, कॉलम है, दो कॉलम और दो रो। अब देखिए इसको करते कैसे हैं, इसको इस दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे और इस फिर इसके बाद क्या करेंगे, प्लस करेंगे और इस दोनों में से एक एक घटा करके फिर माइनस सॉरी मल्टीप्लाई करेंगे और इसका मल्टीप्लाई करने के बाद ऐड करेंगे, ऐड करने के बाद आपका आंसर आ जाएगा। टू टू जा फोर हो गया, आप प्लस वन वन जा वन, यानी कि आपका आंसर आ गया फाइव। तो इस तरह से हम क्वेश्चन का आंसर करेंगे। चलिए तो अगले फिगर की ओर चलते हैं और अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। आप यहाँ देख रहे हैं रेक्टेंगल दिखाई दे रहा होगा, रेक्टेंगल और टोटल रेक्टेंगल, इसको बाद में देखेंगे, पहले स्क्वायर के बारे में जान लेते हैं। चलिए दूसरा, दूसरा फिगर। अब इसको आप ज़्यादा समय नहीं लेंगे, हमको उम्मीद है कि ज़्यादा आप लोग समय नहीं लेंगे, क्योंकि जो ट्रिक उसमें लगाए थे उस वही ट्रिक यहाँ पर भी हम लोग अपनाएंगे। चलिए देखते हैं इसको क्या करना है। तो ये लास्ट वाला नंबर देखिए और इधर लास्ट वाला नंबर देखिए, यानी कि रो का जो लास्ट वाला है और कॉलम का लास्ट वाला, ये कॉलम का लास्ट वाला है और ये रो का लास्ट वाला है, तो इस दोनों को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे।
आंसर आ चुका है। तो यहाँ देखिए क्या हम कि फाइव और थ्री से मल्टीप्लाई किए, फिर उसके बाद में एक एक माइनस करके फाइव और थ्री में, फाइव में एक माइनस कीजिएगा फोर आएगा, फिर फोर में सॉरी सॉरी थ्री में फिर माइनस कीजिएगा वन तो टू आएगा, तो फोर में टू से मल्टीप्लाई किए। फिर देखिए यहाँ पर कि थ्री से मल्टीप्लाई किए वन में, तो हमारा आ गया ट्वेंटी सिक्स। इसमें कितने Figures होंगे, स्क्वायर कितने होंगे, इसमें स्क्वायर वाला फिगर कितने होंगे, तो ट्वेंटी सिक्स यहाँ पर होगा, ट्वेंटी सिक्स इसका राइट आंसर हो गया। टोटल ट्रायंगल और ट्रायंगल बाद में हम लोग देखेंगे, ठीक है ना, ये हम लोग बाद में देखेंगे, पहले हम लोग स्क्वायर देख रहे हैं। चलिए तो अब हम चलते हैं अगले फिगर की ओर और, और अगला फिगर को हम लोग काउंट करते हैं।
चलिए यहाँ दिखाई दे रहा होगा आपको कि आपको ये वर्ग दिखाई दे रहा है, एक, एक मैट्रिक्स दिखाई दे रहा है और इसको हम लोगों को काउंट करना है कितने इस, इस फिगर में स्क्वायर है, इस फिगर में कितने स्क्वायर बने हुए हैं, कितने वर्ग बने हुए हैं। तो हम लोग वही ट्रिक अपनाएंगे। देखिए कितना जल्दी, कितना जल्दी इसको हम लोग सोल्व कर पा रहे हैं। इसको क्या करेंगे, फाइव और फोर लेंगे, मतलब इस दोनों में हम लोगों को मल्टीप्लाई करना है। चलिए तो इसको हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, उसके बाद में एक एक माइनस करके फिर प्लस करते जाएंगे और मल्टीप्लाई करते जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर तो आप लोग यहाँ देख रहे हैं कि इसका आंसर आ चुका है। तो हम लोग क्या किए, इसमें फाइव और फोर में मल्टीप्लाई किए और वैसे ही एक एक घटा करके सब करते गए मल्टीप्लाई और ऐड। तो आ गया हमारा फाइव फोर जा ट्वेंटी, फोर थ्री जा ट्वेल्व और थ्री टू जा सिक्स, सिक्स और टू वन जा टू। सबको ऐड करने के बाद हमारा ट्वेंटी सिक्स इसमें फिगर, सॉरी सॉरी इसमें ट्वेंटी सिक्स नहीं बनेगा, इसमें फोर्टी कर लीजिएगा, ये होगा फोर्टी, फोर्टी फिगर बनेगा, इसमें फोर्टी फिगर बनेगा, ठीक है, इसको ठीक कर लीजिएगा, फोर्टी फिगर बनेगा सबको ऐड करने के बाद। तो देखिए कितना जल्द बन रहा है क्वेश्चन का आंसर, ठीक है ना। <clears throat> उसके बाद में हम चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसमें देखिए इस फिगर में कितने स्क्वायर होंगे, कितने वर्ग होंगे, बताइए फटाफट बताइए कितने फिगर होंगे।
फोर्टीन हो जाएगा। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? फोर्टीन हो जाएगा।
तो डायरेक्ट ऐसे ही दिखाई, शेप दिखाई दे रहा है, ये शेप ऐसे ही स्टूडेंट को भरमाने के लिए रहता है, ये शेप स्क्वायर में नहीं काउंट करना है, ठीक है ना, स्क्वायर में इसको काउंट नहीं करना है क्योंकि सॉरी ट्रायंगल है।
राइट आंसर फोर्टीन।
चलिए तो अब चलते हैं नेक्स्ट फिगर की ओर। नेक्स्ट फिगर देखते हैं। नेक्स्ट फिगर देखने से पहले हम लोग अब देख लेते हैं ट्रायंगल कितने, रेक्टेंगल कितने हैं और ओनली रेक्टेंगल कितने हैं, टोटल रेक्टेंगल और ओनली रेक्टेंगल। पहला फिगर हम लोग देखते हैं, पहला फिगर से। तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि कितना <clears throat> स्क्वायर थे इसमें, इस फिगर में कितने स्क्वायर थे, फाइव स्क्वायर थे। फिगर में हम लोगों ने देखा था कि फाइव स्क्वायर है। रेक्टेंगल की बात करें तो यहाँ रेक्टेंगल आप देख सकते हैं कि ये फर्स्ट रेक्टेंगल, ये सेकंड रेक्टेंगल और ये थर्ड रेक्टेंगल और ये फोर्थ रेक्टेंगल। तो ये इसमें कितने रेक्टेंगल बन रहे हैं, चार रेक्टेंगल बन रहे हैं।
चार रेक्टेंगल बन रहे हैं, चार रेक्टेंगल बन रहा है, ठीक है ना। अब देखिए इसमें कितने टोटल स्क्वायर कितने हैं, टोटल रेक्टेंगल कितने हैं। ये रेक्टेंगल है, ओनली रेक्टेंगल, और टोटल रेक्टेंगल का मतलब है स्क्वायर भी रेक्टेंगल ही हम कहते हैं, ठीक है। लेकिन स्क्वायर को हम रेक्टेंगल नहीं कह सकते हैं, रेक्टेंगल सॉरी स्क्वायर को रेक्टेंगल कह सकते हैं और रेक्टेंगल को स्क्वायर नहीं कह सकते, इतना याद रखिएगा। तो यहाँ देख रहे हैं कि रेक्टेंगल कितने हुए, टोटल रेक्टेंगल फाइव और फोर ऐड कर दीजिए, कितना आ गया, नाइन। नाइन रेक्टेंगल यहाँ पर टोटल रेक्टेंगल बनेगा। अगर ये तो <clears throat> हम लोगों ने जोड़ दिया, जोड़ने के बाद टोटल रेक्टेंगल हम लोगों ने देख लिया। तो अगर रेक्टेंगल टोटल ऐसे निकालना होता तो कैसे निकालते, इसमें तो छोटा सा था तो काउंट कर लिए कि रेक्टेंगल हमारा फोर आ रहा है, लेकिन अगर हम लोग कोई ट्रिक अपनाते तो कैसे बनता। तो हम देखिए एकदम छोटा सा ट्रिक बताएंगे, छोटा सा ट्रिक जिसके जिसके वजह से दो सेकंड या पाँच सेकंड में आपका क्वेश्चन का आंसर निकल के सामने आ जाएगा। <clears throat> देखिए क्या करना क्या है इसमें, हमने बताया था, हमने क्या बताया था, चलिए यहाँ देखिएगा, ये जो दिखाई दे रहा है फिगर वन टू और टू, वन टू, तो ये हमारा दो कॉलम और दो आ, आ, क्या है रो है, दोनों को हम लोगों को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। रेक्टेंगल के इसको ऐड कर देंगे और इसको ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद हमारा पता चलेगा और उसको मल्टीप्लाई कर देंगे। तो टू और वन कितना हो जाएगा, थ्री मल्टीप्लाई बाई, और फिर ये देखिए ये वन और ये टू मल्टीप्लाई ऐड करके मल्टीप्लाई कर दीजिए, टू और वन कितना हो जाएगा, थ्री, दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा नाइन आंसर आ जाएगा। तो यही हमारा टोटल रेक्टेंगल निकल जाएगा। तो टोटल रेक्टेंगल निकालने के बहुत आसान ट्रिक हमने देखा। अगले फिगर की ओर देखते हैं और अगले फिगर में देखते हैं कि कैसे टोटल रेक्टेंगल और रेक्टेंगल हम लोग निकालते हैं। चलिए, तो ये हमारा फिगर दिखाई दे रहा है, सेकंड फिगर, जिसमें हम लोगों ने तो स्क्वायर देखा था। तो स्क्वायर कितना आया था, इसमें ट्वेंटी सिक्स आया था। चलिए ट्वेंटी सिक्स देखा था। तो अब देखेंगे कि इसमें टोटल रेक्टेंगल और रेक्टेंगल कितने होंगे, ठीक है। तो टोटल रेक्टेंगल हम लोग कैसे देखेंगे इसमें, तो टोटल नंबर का ऐड करेंगे। टोटल नंबर को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। टोटल जो दिखाई दे रहा है ये रो वाला, इसको ऐड कर दीजिए और उसके बाद कॉलम वाला को ऐड कर दीजिए और दोनों को कर दीजिए मल्टीप्लाई, आपका आंसर आ जाएगा।
तो टोटल रेक्टेंगल निकालने का ये ट्रिक है। तो ये हमारा नब्बे को रेक्टेंगल इसमें होगा, टोटल रेक्टेंगल नब्बे, ठीक है।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे <clears throat> कि टोटल रेक्टेंगल निकल चुका है। टोटल रेक्टेंगल कितना है, नब्बे आ चुका है। उसी तरह देखिए ओनली रेक्टेंगल निकालने के लिए, ओनली रेक्टेंगल निकालने के लिए हम लोगों ने क्या अप्रोच लगाया, टोटल रेक्टेंगल जितने भी रेक्टेंगल आए हैं उसमें से स्क्वायर माइनस कर दो। जितने भी टोटल रेक्टेंगल आए हैं उसमें से स्क्वायर को क्या करना है, माइनस कर देना है। तो स्क्वायर कितना 26 और यहाँ हमारा कितना आया है, टोटल रेक्टेंगल 90 आया है। इसमें से हम अगर माइनस करते हैं तो हमारा ओनली रेक्टेंगल निकल जाएगा। ओनली रेक्टेंगल कितना है, तो 26, 90 माइनस 26 यानी 64 हमारा आंसर आएगा। 64 हमारा आंसर आएगा। चलिए अब अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन में देखते हैं कि क्या आ, इसका भी रेक्टेंगल और टोटल रेक्टेंगल हम लोग कैसे निकालते हैं। तो यहाँ देखिए कि टोटल रेक्टेंगल, टोटल रेक्टेंगल देखिए यहाँ पे, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले कॉलम कितने भी हैं, कितने हैं, पाँच कॉलम है, पांचों को हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो 15 हमारा आएगा यहाँ पे, और इसको ऐड कीजिएगा, इस पूरा को ऐड करके कितना आएगा, तो 10 आएगा। इस दोनों को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। तो यहाँ हम मल्टीप्लाई कर चुके हैं, फिफ्टीन फिफ्टीन इंटू टेन, यहाँ कितना आया है, one hundred fifty answer total rectangle का। अगर हम रेक्टेंगल, ओनली रेक्टेंगल की बात करें तो ओनली रेक्टेंगल कैसे निकालेंगे, तो 150 जो हमारा आया है टोटल रेक्टेंगल, उसमें से स्क्वायर वाला, स्क्वायर कितना आया था, 40 आया था, तो उसको हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो माइनस करने के बाद हमारा 110 जो आ रहा है वो ओनली रेक्टेंगल आ रहा है, ठीक है, ओनली रेक्टेंगल आ रहा है, ठीक है। आगे चलते हैं, यहाँ देखिएगा, यहाँ क्या है, टोटल रेक्टेंगल हम कैसे निकाले हैं, इसको पूरा को क्या किए, पूरा को ऐड कर दिए। ऐड करने के बाद हमारा कितना है, 15 आया, और इस दोनों को ऐड करने के बाद हमारा 3 आया। इस दोनों को मल्टीप्लाई किए तो कितना आया, फोर्टी फाइव आया, यानी कि 45 हमारा आंसर आया। टोटल रेक्टेंगल की बात करें तो 45। अगर स्क्वायर की बात करें तो स्क्वायर हम लोग ऐसे 14 हमारा क्या आ रहा है, स्क्वायर। और ओनली रेक्टेंगल की बात करें तो ओनली रेक्टेंगल कैसे निकालेंगे, यहाँ टोटल रेक्टेंगल माइनस हम क्या बताए थे, टोटल रेक्टेंगल माइनस स्क्वायर। तो टोटल रेक्टेंगल 45 और ओनली स्क्वायर क्या है फिफ्ट फोर्टीन। तो दोनों को अगर माइनस करेंगे तो यहाँ दिखाई दे रहा है पैंतालीस माइनस चौदह, थर्टी वन आंसर, ओनली रेक्टेंगल। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए, एक नया शेप आया। ये शेप आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है, क्या ये इसमें कितना स्क्वायर है, आप लोग बताइए। अच्छा, इसमें हम लोगों ने ये एक शेप दिखा, ठीक है, इसी में एक और शेप लिए हैं, ठीक है। ये तो स्क्वायर हम लोगों ने पहले देख चुके हैं। फर्स्ट क्वेश्चन यही था, फर्स्ट फिगर हमारा यही था। इसमें हम क्या किए हैं, एक और फिगर ऐड किए हैं, एक और फिगर ऐड किए हैं, एक, एक स्क्वायर लेकर के हम इस पर रख दिए हैं। तो इसमें हम लोग काउंट करेंगे कि कितना इसमें स्क्वायर है। तो ये बेसिक स्क्वायर है। बेसिक स्क्वायर क्यों है, देखिए जो शेप दिखाई दे रहा है ये तो हम लोगों ने देखा था, ये हम लोगों ने देखा था कि इसमें कितना आंसर आ रहा था, फाइव आ रहा था। इसका आंसर क्या आ रहा था, फाइव आ रहा था। लेकिन एक और ऐड करने के बाद हमारा आंसर क्या आएगा, सोच में पड़ गए ना। तो देखिए ये जो शेप दिखाई दे रहा है ये कोई शेप है नहीं, ठीक है, ये कोई शेप दिखाई नहीं दे रहा हमको। स्क्वायर है क्या, नहीं है स्क्वायर, ये नहीं है, ये स्क्वायर नहीं है। तो क्या होगा, तब हम अंदर वाला फिर देखेंगे। तो अंदर वाला का भी जैसे ऊपर वाला का आया है उसी तरह अंदर वाला का भी फाइव ही आएगा आंसर इसका। तो दोनों को अगर देख लिया जाए तो दोनों का शेप इसका फाइव आएगा और इसका क्या आएगा, इसका भी फाइव आएगा। तो दोनों को हम लोग ऐड करेंगे, ऐड करने के बाद कितना आएगा, टेन। तो ये हमारा आंसर आ गया, टेन आंसर होगा इसका। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये अगला जो क्वेश्चन है ये आरआरबी एनटीपीसी में पूछा हुआ प्रश्न है। इसी में क्या किया है कि एक और शेप डाल दिया है, इसी में क्या किया है, एक और शेप अंदर डाल दिया है। तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर ये तो शेप ले नहीं रहा है कोई, ये जो शेप है वो ले नहीं रहा है। तो अगला हम देख लेते हैं पहले इसमें, सॉरी देख रहे हैं ना यहाँ पे, देखिए एक और शेप आ गया अंदर में, ये वाला। तो ये वाला शेप को हम कैसे बनाएंगे, तो उसी तरह से करेंगे, इसका फाइव, इसका फाइव और अंदर वाला का फाइव, इस दोनों तीनों को हम अगर ऐड करते हैं तो कितना आएगा, फिफ्टीन। इसका राइट आंसर आ गया। तो देख रहे हैं ना कितना जल्दी सोल्व हो रहा है, बहुत आसान है ट्रिक ये। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
देखिए ये हमारा, देखिए ये सीजीएल का क्वेश्चन है, ये सीजीएल में पूछा हुआ प्रश्न है, ये सीजीएल में पूछा हुआ प्रश्न है। तो इसको हम कैसे निकालेंगे? तो इसको निकालने के लिए यहाँ पर देख रहे हैं हम लोग कि ये तो एक फिगर हम लोग देख रहे थे, ये दूसरा फिगर हो गया, ये तीसरा फिगर हो गया, ये चौथा फिगर हो गया। अगर हम इसको सोल्व करें तो आसानी से कैसे सोल्व होगा? तो सबसे पहले हम लोगों ने क्या किया कि टोटल स्क्वायर निकाल दिए। इसको हम लोग भूल जाएंगे, इसको हम लोग अभी भूल जाएंगे, ये जितना भी अंदर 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 वाला दिखाई दे रहा है इसको हम भूल जाएंगे, ये है। तो अब देखिए यहाँ पर वन टू थ्री फोर और फाइव, फाइव क्या और फाइव रोज होगा, या सॉरी फोर रोज है, one two three four five rows भी है। रो भी कितना है, फाइव है, और कॉलम कितना है, फाइव है। तो हम जिस तरह से पहले हम लोग स्क्वायर निकालने के ट्रिक लगा रहे थे उसी तरह इसमें भी हम लोग ट्रिक लगाएंगे। फर्स्ट इधर वाला लास्ट और रो का लास्ट, ये दोनों का हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे और एक एक घटा करके फिर हम लोग क्या करेंगे, ऐड करते जाएंगे। फिर फोर इंटू फोर करेंगे प्लस, फिर थ्री इंटू थ्री करेंगे प्लस, फिर टू इंटू टू करेंगे प्लस, फिर वन इंटू वन करेंगे और टोटल को जोड़ेंगे तो टोटल का कितना आएगा, फिफ्टी फाइव आएगा। तो हम लोगों ने देखा कि फिफ्टी फाइव है हमारा इसका टोटल जो है स्क्वायर आया। लेकिन क्या बात है इसकी, इसमें नया फिगर आ गया। नया फिगर क्या आ गया कि एक और शेप, चार शेप अलग-अलग दिखाई दे रहे हैं हमको। तो इस शेप को हम लोगों ने देखा था कि इसमें कितना, इस फिगर को हम लोगों ने देखा कि फाइव, फाइव, इसमें फाइव, इसमें भी फाइव और इसमें भी फाइव। तो टोटल को हम लोग जोड़ लेंगे, फाइव फाइव टेन और फाइव फिफ्टीन, फिफ्टीन फाइव ट्वेंटी। तो हमारा ट्वेंटी फिफ्टी फाइव में ट्वेंटी ऐड करेंगे, seventy five is the right answer. Seventy five हमारा राइट आंसर आया, सेवेंटी फाइव। चलिए, तो आज का लेक्चर यहीं पर समाप्त, समाप्त होता है और अगले वीडियो देखने के लिए हमारे, अ, प्ले स्टोर, अ, प्ले लिस्ट में जाएं और वहां से आप लोग देख सकते हैं, या फिर, अ, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, आप लोग वहां से देख सकते हैं। तो इसी के साथ लेते हैं विदा। तो इसको अगर अच्छा लगा हो, ये वीडियो अच्छा लगा हो आपको, अगर इससे कोई बेनिफिट हुआ हो तो इस वीडियो को लाइक करें, दबा के लाइक करें और दबा के शेयर करें। धन्यवाद। लेते हैं विदा। जय हिंद, जय भारत।